और जब कुद्रत साथ देती है ना तो इशारा भी करती है कि हवा का रूप किस तरफ है कि साथियों राजस्तान का किसान मेरे राजस्तान का नौजवान और आप सब माताएं बहने इतनी बड़ी संख्या में दूर दूर से हमें अपना आश्रवाद देने आए है और पूरा राजस्तान कह रहा है फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार और आज चुरू ने ये बता दिया है कि चार जून चार जून चार जून और जब मैं चुरू आया हूं तो दिल्ली से नरेंद्र देवेंद्र के लिए आथिरवाद मांगने आया है और जब नरेंद्र देवेंद्र के लिए आथिरवाद मांगता है तो आप लोग छप पर फार करके दे देते हैं साथियों बैटिये देवेंद्र जी आज पुरा देश विक्सीत भारत होने के संकल्प पर काम कर रहा है और इसमें राजस्थान की बहुत बड़ी भुमिका है जब राजस्थान विक्सीत होगा तो भारत भी विक्सीत होगा बीते दस साल में मोदी ने देश में जो काम किये हैं उन्होंने विक्सीत भारत की नीव तयार कर दी है आज पूरी दुरिया हरान है कि भारत इतनी तेजी से कैसे विक्सीत कर रहा है दुनिया को पता नहीं है कि भारत की इस मिट्टी की बात ही कुछ और है हम जो ठान लेते हैं वो पूरा करके दिखाते हैं पिछले दस साल में आपने देश को बदलते देखा है आप याद करिए दस साल पहले तब देश कितनी खस्ता हालत में था कॉंग्रेस के बड़े बड़े गोटालों और लूट के काराण अर्थ ववस्ता चर्मरा गई थी दुनिया में भारत की साख गिर्ती जा रही थी आजादी के इतने दसक बाद भी देश के लोग जीवन की छोटी छोटी जरुरत्व के लिए जूज रहे थी करोडों गरीवों के सर पर छत नहीं थी करोडों लोगों को पीने का पानी उपलप्त नहीं था हमारे गाउं अंधेरे में दुबे थे वहां बिजली भी नहीं पहुँची थी और लाखों करोड की लूट से सरकारी खजाना खाली ही रहता था आप लोगों ने भी सोचा होता लिया जब हालत इतनी खराब थे इतने दसकों तक बुराईया थी तो इसका मन पर भी असन होता है और आप सब देश वासियों ने मान लिया था कुछ बदल नहीं सकता अब देश का कुछ हो ही नहीं सकता हर कोई निराशा में डूबा इसी हतासा निराशा में 2014 में आपने गरीब के इस बेटे को अपनी सेवा का मोका दिया हतासा निराशा ये मोदी के पास भी नहीं फटक सकती और मैंने तै किया कि हालात बदलने ही होंगे और मेरे लिए तो मेरा भारत मेरा परिवार है हमें इमानदारी से काम किया कोरोना जैसा इतना बड़ा संकट आया दुनिया सोचने लगी थी कि भारत तो बरबाद हो जाएगा दुनिया को भी बरबाद कर देगा लेकिन इसी संकट में हम भारतियों ने अपने देश को दुनिया की पांच वी सबसे बड़ी आर्थ वबस्ता बना दिया हम भी कह सकते हैं भई क्या करो पुरी दुनिया में आपदाई है हमारी यहां भी आपदाई है मैं क्या करो और हो सकता है देश वाले मान भी लेते हैं लेकिन मोदी ने वो रास्ता नहीं चुड़ा चुनावतियों को चुनावति देना यही तो हमारी मिट्टी की ताकत होती है और हमारे राजस्तान में तो कहते हैं अपनी करणी पार उतरनी हमने परिस्रम किया और परिणाम लाकर के दिखा दिया दस वर्षों में हमने करोणों गरीबों को प्रधान मंत्री आवाज योजना के तहर पक्के आवाज दिये पक्के घर दिये जिनकी तिन तिन चार चार पिड़ी जुकी जोपड़ी में जिन्द की गुजारती थी जो फुटपात पर जीने के लिए मजबूर थे ऐसे करोणों लोगों को पक्के घर दिये और मुझे खुशी इस बात की है कि हमने जो पक्के घर दिये ना उसमें अधिकतर पक्के घर मेरी माता और बेहन और बेटियों के नाम पर है वरना हम तो जानते हैं हमारी समाज रचना ऐसी रही है कि घर होगा तो पुरुष के नाम पर गाड़ी होगी पुरुष के नाम पर खेत होगा गुरुष के नाम पर दुकान होगी पुरुष के नाम पर सब कुछ पुरुष के नाम पर मोदे ने ताय कर लिया कि सरकार जो घर देगी वो मेरी महलाओं के नाम पर होगा आप याद करिये पहले जब घर बनाने के नाम पर योजनाए आती थी, तब क्या होता था, गरीब को पता भी नहीं चलता था, उसके नाम का पैसा, सरकार में बैठे लोग, और उनकी पार्टी के लोग खा जाते थे, लेकिन अब पैसा सी धे, गरीब के खाते में जा रहा है, अब गरीब को पक्का घर भी मिल रहा है, गर में जरूरत की सुविदाएं भी मिल रही है, साथियों, आज जब जीवन, आज जब हम जल जीवन मिशन योजना लेकर, गर गर में पानी का कनेक्शन भी देने का लगातार प्यात कर रहे है, राजस्तान में करीब पच्चास लाख घरों में पीने का पानी पहुँचाने का कनेक्शन दिया जा चुका है, कॉंग्रेस सरकार हमारी इस योजना में भी ब्रस्टाचार करने का मोका नहीं छोड़ती थी, अब उन कमियों को भी दूर किया जा रहा है, वहाँ पीछे सुनाई नहीं देता क्या, सुनाई दे रहा है, अच्छा ये तो आपका उत्सा है इसलिए, देखें, राजिस्तान के साड़े चार करोड जरुरत बंदों को हर महिने मुप्त राशन भी दिया जा रहा है, यानि जीवन के हर पड़ाओ पर भाजपा सरकार गरीब के साथ खड़ी है, जो काम इतने दसक में नहीं हुए, वो हमने दस साल में करके दिखाए, और इसलिए मैं कहता हूँ, जब नियत सही, तो नतीजे सही, और साथ यों, दस साल में जो हुआ, लोग तो कहते हैं, बहुत कुछ हुआ, पहले की सरकारों के तुलना में बहुत कुछ हुआ, आप भी कहते हैं, अरे मोदी जी तो राद दिन दोड़ते हैं, काम करते ही रहते हैं, सोते हैं के नहीं सोते हैं, आप लोग बताते हैं मुझे पता है, लेकिन काम कितना भी क्यों न हुआ हो, औरों की तुलना में अनेक बुना हुआ हो, लेकिन मुहदी के मन की बात में आज चुरू मैं बता देता हूँ, बता दू, बता दू, देखिये जो अब तक हुआ है न, वो तो ट्रेलर है, ट्रेलर, आप आजकल बड़ी बड़ी होटल में खाना खाने जाते हैं न, तो पहले एपेटाइजर लेकर के आते हैं, फोड़ी फोड़ी जो तीन चार जरा बड़ी चटा के दार चीजे परोस्ते हैं, तो कभी लगता है यार इतना आगया, पेट तो फर गया, आप खाना क्या खाएंगे, यह जो मोदी ने किया है न, वो तो एपेटाइजर है, एपेटाइजर, अभी तो पूरी खाने की ठाली, आली बाकी है, बहुत कुछ करना है भाईयों, बहुत सारे सपने हैं, हमें देश को बहुत आगे लेके जाना है, साथियों, आज देश में मोदी की गारंटी की चर्चा हो रही है, मोदी की गारंटी कैसे पूरी होती है, और कितनी रप्तार से पूरी होती है, राजस्तान उसका बहुत बड़ा उदारन है, मैंने मेरी माता और बहनों को गारंटी दी थी, कि गरीबों का उजवला सिलिंडर सस्ता किया जाएगा, ये गारंटी पूरी हो वे ही है, मैंने वहाओं को गारंटी दी थी, कि बीजेपी सरकार बनते ही, कॉंग्रेस के पेपर लिक इंडरस्टी के खिलाब जाच बिठाई जाएगी, ये गारंटी भी पूरी हो गई है, मैंने ये भी गारंटी दी थी, कि राजस्तान का मेरा किसान, सेखावटी के मेरे लोगों के लिए, पानी की समस्या को खत्ब किया जाएगा, जिस E.R.C.P. प्रोजेक को कॉंग्रेस ले लटका कर रखा था, हमने उसे नकेबल फिक्रूत किया, बल्कि तेजी से काम भी जारी है, इससे पीने के पानी और लाखों हैक्टर जमीन को सीचाई का भी लाब मिलेगा, हमने हर्याना से समझोता करके, शेखावटी में पानी लाने का रास्ता भी साप कर दिया है, भाईयों और भेनों, भाजपा जो कहती है, वो जुरूर करती है, दूसरी पार्टियों के तरह भाजपा केबल गोषणा पत्र नहीं जारी करती, हम तो संकल्प पत्र लेकर के आते हैं, 2019 में हमने जो संकल्प पत्र जारी किया था, उसके जादातर संकल्प पूरे हो चुके हैं, और दो साल कोविर के संकट के बावजूद भी, मोदी ने आपको जो वादा किया था, वो वादा पूर्णा करने के लिए, 80 चोटी का जोर लगा दिया है, राजस्तान के मेरे भाईब हैं, जिम्मु कश्मीर की धर्ती पर, जो मेरे बीर जवान शहीद हुए न, उसमें मेरे इस सेखावटी के जवान भी, शहादत मोली थी, उस जम्मी कश्मीर, जहां पर मेरे राजस्तान के बीरों का रख था, आज, उस जम्मी कश्मीर से, आर्टिकल तीन सो सत्तर खत्म हो गया, तीन तलाग पर कानून हमारी मुस्लिम बेहनों की मदद कर रहा है, और मेरी मुसल्मान माताए बेहने समझे, ये तीन तलाग आपके जीवन पर तो खत्रा था ही था, मेरी मुस्लिम बेटियों के सर पर तलवा लटकती रहती थी, मोदी ने आपकी रक्षा तो की है, लेकिन मोदी ने हर मुस्लिम परिवार की भी रक्षा की है, क्योंकि मुस्लिम परिवार का वो बिता, वो कभी सोचता था कि बेटी की शादी करके बेजा तो है, दो तीन बच्चे हो जाएंगे, उसके बाद अगर वो तीन तला करके वापिस भेज देगा तो मैं बेटी को कैसे समालू भाई को लगता था अगर तीन तला के कारण मेरी बहन गर वापिस आ गई तो मेरा परिवार कैसे चलेगा हर मा को लगता था कि इतने उस्षा और उमंग्य साथ बेटी को शादी करके भेजा है लेकिन तीन तला क कह करके अगर बेटी को लोटा दिया तो मेरी बेटी की जिन्दगी का क्या होगा यहने पूरा परिवार तीन तला के नाम पर लटकती तलवार के नीचे मुसिबत में जिन्दगी गुजारता था मोदी ने सिरम मुस्लिम बहनों को नहीं सबी मुस्लिम परिवारों की जिन्दगी को बचाया है लोग सभाओं में महिलाओं के लिए आरक्षन का कानून भी संसत्य पारित कर दिया है यह भाजपाई है जिसका संकल्प पत्र भी अपने आप में एक गारंटी माने जाना लगा है साथियों आज मैं चुरू आया हूँ तो कुछ पुरानी आदे भी ताजा हो रही है इससे पहले मैं जब 26 फरवरी 2019 में चुरू आया था तो उसी समय देश ने बाला कोट में एर स्ट्राइक की थी हमने आतंकियों को सबक सिखाया था और तब मैंने जो शब्द कहे थे चुरू की धर्ति पर जिन शब्दों को मैंने दोहराया था मैं आज फिर एक बार इस वीरों की धर्ति पर आया हूं तो मेरे उन भावों को दोहराता हूं तब मैंने कहा था यहीं चुरू में कहा था सोगंध मुझे इस मिट्टी की सोगंध मुझे इस मिट्टी की मैं देश नहीं मिटने दूँगा मैं देश नहीं रुकने दूँगा मैं देश नहीं जुकने दूँगा मेरा बतन है भारत मा को तेरा शीस नहीं जुकने दूँगा लेकिन साथियों आपको याद होगा हमारी सेना ने जब सर्थिकल स्ट्राइक और एर स्ट्राइक की तब कॉंग्रियस और उसके साथि क्या भाचा बोल रहे थे इसी गमंडिया गरवंदन के लोग हमारी सेना से शाओर्य के सबूत मांग रहे थे भाई और बहनों सेनाओ का प्मान देश का विभाजन ये कॉंग्रियस पार्टी की पहचान है जब तक इंडी एलाइस के लोग सब्ता में रहे इन्होंने हमारे जवानों के हाथ बांद कर रखे दुश्मन हमला करके चला जाता था ये जवानों को जवाब देने की इजाजत नहीं देते थे हमारे जवान वन रैंक वन पैंशन की मांग करते दे कॉंग्रियस इसे भी पूरा नहीं ओने दिया हमारी सरकार मनि तो हमने सहिनीकों को वन रैंक मन पैंशन का अधिकार भी दिया और सीमा पर पलट मार करने की छूट भी खुली छूट दे दी आज दिश्मन को भी पता है ये मोदी है ये नया भारत है ये नया भारत गर में गुश्कर मारता है साथियों बेज हिच से भी ज़्यादा कॉंग्रेस ने हमेशा तुष्टी करण को प्राथविक्ता दी है ये लोग तुष्टी करण के लिए किस हद तक जा सकते हैं ये देश ने देखा है ये वो लोग हैं जिनोंने कौट में जाकर कहा था कि प्रभू स्री राम तो कालपनीक है अभी कुछ महिने पहले ही अयोध्या में बव्य राम मंदिर का सपना पूरा हुआ पूरा देश प्रान प्रतिष्टा का उत्सव मना रहा था लेकिन कौंग्रेस पार्टी खुले आम हमारी आस्ता का अपमान कर रही थी साथियों दो देश ने कौंग्रेस पे पापों की हमेशा किमत चुकाई है और अभी अभी तो मुझे पत्रकार बता रहे थे कि कौंग्रेस पार्टी ने एक एड़वाईजरी निकाली है और एड़वाईजरी भी इतनी डरे डरे निकाली है उन्होंने कौंग्रेस की सभी काईयों को कहा है कि आयोध्या राम मंदिर की चर्चा अगर निकल पड़े तो मुझे ताला लगा देना कुछ बोलना ही मत उनको लगने लगाए कि अगर राम का नाम लिया तो पता नहीं कब राम राम हो जाए ये हाल हो गया उनका एड़वाईजरी निकालनी पड़ रही है भाईयो भेनो हमारा देश हमारी आस्ता इनका इतना खोर अपमान ये देश सह नहीं सकता है लेकिन भाईयो भेनो अब जब इन परिवारवादी ब्रस्टाचारी ये लूट का हिसाब हो रहा है तो इस सभी एक हो गए हैं मैं कहता हूँ ब्रस्टाचार हटाओ तो वो कहते हैं ब्रस्टाचारी बचाओ अम मुझे बताईए ब्रस्टाचार हटना चाहिए कि नहीं हटना चाहिए देश को ब्रस्टाचार से मुक्त करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए ब्रस्टाचार ने देश को बरबाद किया है कि नहीं किया है प्रस्टाचार ने नव सेवानों के सपनों को चूर चूर किया है कि नहीं किया है क्या अगर मैं प्रस्टाचार के खिलाब लड़ाई लड़ता हूँ कि सही है कि गलत है सही है कि गलत है मैं प्रस्टाचार के खिलाब लड़ाई जारी रखो आपके असिरवाद है पूरी ताकत से अजिर्वाद मिलेंगे आपने देखा होगा इस समाए गमंडिया गड़मंदन के लोग चुनाब की रेलिया नहीं कर रहे है प्रफ्चाचारियों को बचाने की रेलि कर रहे है आप मुझे बताईए कॉंग्रेस के साउसत के ठिकाने पर छापा पड़ा और वहां से अलमारी में बक्सों में बंद किये हुए तीन सो करोड रुप्य से ज़्यादा मिले और टीवी पर देश ने देखा और केवल कॉंग्रेस के एक साउसत के पास से एक जगा पर से तीन सो करोड का खजाना मिला है और क्या क्या होगा वो तो भी भोजना है दस साल में अकेले इडी ने ब्रस्ता चारियों से एक लाग करोड रुप्य से ज़्यादा की संपति जब तकी है और मैं आपसे पूस्ता हूं ऐसे लोगों पर कारवाई होनी चाहिए के नहीं होनी चाहिए ऐसे लोगोंने जिंदगी जेल में बितानी जाहिए या नहीं बितानी चाहिए मैं इन प्रस्टाचारी परिवारवादियों से कहना चाहता हूँ कितने भी जूट फैला लो ये मोधी डरने वाला नहीं है साथियों कॉंग्रेस और इंडी घड़बंदन का सिरफ अपना हीत यही उनका कारकम है इने गरीब दली सोचीर वंचित के कल्याण से उनके सम्मान से कोई मटलब नहीं है ये वही लोग हैं जिनोंने कभी बाबा साब आमबेड का सम्मान नहीं किया इसी कॉंग्रेस ने बाबा साब को दसकों तक बारत रत्न नहीं मिलने दिया इन लोगों ने देश में आपात कान लगाया सम्मिधान को बंदग बनाया इस इंडियन लाइस के लोगों ने कभी पिछना वरगायों को सम्मिधानी दर्जा नहीं दिया दसकों पुरानी ये मांग मोदी ने पुरी बाजपा ने देश को दलीत राश्पती दिये देश की पहली आधिवाती महिला राश्पती दिदी लेकिन इने चुनाव हरवाने के लिए इंडी गडबंदन वालों ने पूरी ताकट लगा दिए अब 19 एप्रिल को 19 एप्रिल को सोसी तो वंची तो कैसे विरोधियों के साथ क्या करना है आपको पता है ना अपनिया राजतान में कहते हैं अकल मन्ने इशारोई गणों साथियों चूरू में बाई देवेंदर जान जड़िया जी जुन्जनु में शुपकराण चौधरी जी सीकर में स्वामी सुवेदानन सर्थवरी जी मैं आज आपके पास उन सब के लिए आशिरवाद मांगने आया और आप में से बहुत कम लोगों को पता होगा मैं आज बता देना चाहता हूं चुरू में जो उमीदवार है देवेंदर और दिल्ली में है नरेंदर आप में से बहुत कम लोगों को पता होगा देवेंदर के साथ मेरा बहुत पूराना नीकट नाता रहा है और जब मैं देवेंदर को पहली बार मिला जब मैंने उसकी मा की बाते सुनी मेरे मन को छूग गया कि मेरे देश के आन बान के शान के लिए शेखावटी की गरीब मा अनपड मा अपना बेटा जिसका शरीर मुसीबतों से गुजारा करने वाला शरीर है लेकिन उसको भी दुनिया में देश का नाम रोशन करने के लिए मा प्रेरित करती है और देवेंद्र भी गरीबी की परवा किये बिला जीजान से जुड़ करके भारत का सम्मान बढ़ाया है देवेंद्र को टिकर देने के पीछे मोदी का मकसद यही था कि जो गरीब मा का बेटा होता है उसके सपने भी पूरे होने चाहिए मोदी का देवेंद्र को टिकर देने का मकसद यही था कि मेरे देश के जो खिलारी है पुरे हिंदुस्तान के खेल जगट के बेटे बेटिया है उनको प्रोच्छान मिले कि आपका खेल का कारकाल यह देश कभी भूलने वाला नहीं है और उसका सिंबॉल यह हमारा देवेंद्र है और इसले में चुरू वाचियों से भिशेश रुपते ऐसा गरीबी से ही लड़ा ऐसा नहीं दुनिया में जाकर के देश का डंका बजाया ऐसे मेरे साथी को चाहे वो चुरू हो जुझनु हो या सिकर हो आप भार की ये जनता पार्टी को भरपूर आशिरवाद दीजिए और मैं आपको विश्वाद दिलाता हूँ आपके सपनों को पूरा करने के लिए मैं एडी चोटी का जोर लगा दूँगा जी गर्मी कितनी क्यों न हो मतदान पूरा होगा गए आपके सब्सक्ष्वाद दिलाता हूँ